तो वहीं खतरनाक चक्रवाती तूफान रेमल पश्चिम बंगाल के कैनिंग और बांग्लादेश के मोंगला में 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आया और लैंडफॉल 4 घंटे तक चला। इस दौरान तटीय इलाकों उत्तर और दक्षिण 24 परगना, पूर्वी मेदिनीपुर, दीघा, काकद्वीप, जयनगर, कोलकाता, हुगली और हावड़ा में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चली और बारिश हुई। राजधानी कोलकाता में 100 से ज्यादा पेड़ और बिजली के खंभे उखड़ गए, सड़कों पर पानी भर गया। कोलकाता में घर की छत गिरने से एक व्यक्ति की मौत भी हो गई। मौसम विभाग के मुताबिक गंभीर चक्रवाती तूफान रेमल सोमवार सुबह कमजोर होकर एक चक्रवाती तूफान में बदल गया है। अब ये नॉर्थ ईस्ट की ओर 13 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रहा है, यानी बंगाल से लगे त्रिपुरा, असम, मेघालय, सिक्किम में इसका असर दिखेगा। हालांकि तब तक ये कमजोर हो चुका होगा। तूफान की वजह से पश्चिम बंगाल के अलावा उड़ीसा, झारखंड और बिहार के कुछ इलाकों में 27 और 28 मई को बारिश होगी।
जो हमें जानकारी मिली है, एक डेथ की रिपोर्ट आई है कलकत्ता से, जिसमें एक वॉल कोलैप्स के कारण एक व्यक्ति की मृत्यु हुई है। और उसके अलावा ज़्यादातर जो है वो पेड़ के गिरने की खबर है। तकरीबन 200 पेड़ अलग अलग जगहों पर क्षतिग्रस्त हुए हैं, जिसके वजह से ब्लॉकेज हुआ है और रेस्टोरेशन वर्क NDRF और जो अन्य एजेंसीज हैं स्टेट की, इनके माध्यम से किया जा रहा है। देखिए, इसमें जो मेन एरियाज़ हैं जो अफेक्टेड हैं, उसमें साउथ 24 परगना है, ईस्ट मेदिनीपुर है, कलकत्ता है, ये 3 डिस्ट्रिक्ट्स मोस्ट अफेक्टेड बताए जा रहे हैं और रेस्टोरेशन वर्क भी इसमें चल रहा है। इसमें NDRF की 14 टीमें तैनात हैं और SDRF state की भी 6 टीमें की तैनाती की गई है।